अभी तक टाटा छाया हुआ था इलेक्ट्रिक मार्केट के सेगमेंट में, जब इन्होंने टियागो का ईवी वर्जन लॉन्च किया, मानो पूरे दुनिया में हड़कंप भी मच गया कि सबसे affordable electric vehicle under ten thousand dollar आ चुकी है। यूके से लेके यूरोप और पूरे अमेरिका में ये बात फैली, काफी लोग इसे पसंद भी कर रहे हैं। इनफैक्ट वो चाहते हैं कि टाटा भी उनके देश में आए और ऐसी गाड़ियां वो भी डिजर्व करते हैं। लेकिन अब हाल ही में हमें देखने मिला है कि एमजी की कॉमेट ईवी लॉन्च हो चुकी है लगभग एट लाख रुपीस में, और कहीं ना कहीं अब ये काफी टफ कंपटीशन देना चाहते हैं जो अपकमिंग टाटा की नैनो इलेक्ट्रिक वर्जन होगी उसे। सो, मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि टाटा कैसे प्रिपेयर कर रहा है अमेरिकन कंपनी के साथ मिलकर इस चाइनीज कंपनी को टक्कर देने के लिए। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो एमजी की कॉमेट ईवी है तो इसकी रेंज है लगभग 230 kilometres on a single charge, 17.3 kilowatt hours की लिथियम आयन बैटरी इंस्टॉल की गई है। Overall it's a good car अगर हम प्राइस, फीचर, बैटरी रेंज और बाकी सारी चीज़ें देख ले तो। लेकिन अब मैं आपको बताता हूँ कि टाटा कैसे प्रिपेयर कर रहा है अपने आप को। सो, हाल ही में टाटा ने अमेरिकन जायंट कमिंस के साथ टाई अप कर लिया है, जहां पर ये मैन्युफैक्चर करेंगे low to zero emission technology products. ये काफी ज्यादा एफिशिएंट प्रोडक्ट्स होंगे। एक बात जानकर आपको अच्छा लगेगा कि इन सभी प्रोडक्ट्स को भारत में मैन्युफैक्चर किया जाएगा over the next few years. इसके लिए दोनों बड़ी जायंट कंपनीज मिलकर एक न्यू बिजनेस एंटिटी सेटअप कर रही है, TCPL green energy solution private limited ये नाम से। अब गडकरी जी हाइड्रोजन कार को इतना प्रमोट कर रहे हैं तो भला टाटा कैसे पीछे हो सकता है। सो, टाटा ने हाथ मिलाया कमिंस के साथ कि हम भी hydrogen powered internal combustion engine develop करेंगे, फिर काफी अल्टरनेटिव फ्यूल सेल टेक्नोलॉजीज भी डेवलप किया जाएगा, बैटरी इलेक्ट्रिक पावर ट्रेन्स, इस पर सबसे मेन फोकस होगा because Bharat में ये काफी फ्यूचर का बड़ा मार्केट है। इनफैक्ट अभी भी बहुत मैसिव मार्केट है ये। टाटा ने तो प्लान किया है कि हम तो 10 इलेक्ट्रिक व्हीकल भारतीय बाजार में उतार देंगे आने वाले 2025 तक। सो, काफी सारी जितनी भी बड़ी कंपनीज है कांटे की टक्कर इनको मिलने वाली है टाटा की तरफ से। और अब ये जो पार्टनरशिप हुई है डेफिनेटली टाटा कुछ बड़ा प्लान कर रहा है। वैसे आपको क्या लगता है जब Tata Nano electric version launch हो जाएगी तो क्या ये एमजी की कॉमेट ईवी को टक्कर दे सकती है? आपकी क्या राय है इसके बारे में डेफिनेटली कमेंट्स में बताइएगा।